हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Institute of Management Rohtak Haryana की तरफ से सिविल, इलेक्ट्रिकल और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पर आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। सैलरी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिल जाएगी और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे यहाँ पर क्या मांगा गया है और क्या यहाँ पर रूल और रिस्ट्रिक्शंस रहने वाले हैं, ये सारी जानकारी हम आगे के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करने के साथ एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका IIM Rohtak Haryana की तरफ से जारी किया गया है। यहाँ पर आपकी काफ़ी पोजीशंस के लिए वैकेंसी रहने वाली है, लेकिन जो अपने काम की वैकेंसी रहेगी वो यहाँ पर रहने वाली है senior manager IT, senior engineer civil, junior engineer civil, junior engineer electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स और सिस्टम असिस्टेंट के लिए वैकेंसी रहने वाली है। एप्लीकेशन जो यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं, लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 19 अक्टूबर रहने वाली है। यहाँ पर सबसे पहली पोस्ट जो है वो आपकी रहने वाली है सीनियर इंजीनियर सिविल के लिए। पे लेवल यहाँ पर आपका 10 रहेगा। सैलरी छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक रहने वाली है। मोड ऑफ अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपका रेगुलर रहेगा। Good candidate may be considered for regular position. अब बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांगा गया है इन सिविल इंजीनियरिंग में, और इसी के साथ आपको बताया है, बताया है good working knowledge of computer operation and use of engineering software application like CAD is preferred. यहाँ पर आपको कंप्यूटर और ऑटोकैड के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके वर्क एक्सपीरियंस के बारे में। तो यहाँ पर आपसे मिनिमम सेवन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी जो है 21 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 45 ईयर होनी चाहिए। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी प्रोग्रामर के लिए रहने वाली है। बी बी टेक आपसे यहाँ पर कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग या फिर IT engineering से मांग लिया गया है। मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी फोर्टी ईयर रखी गई है। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए। पे लेवल यहाँ पर आपका सिक्स रहेगा। सैलरी यहाँ पर आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक रहने वाली है। परमानेंट यहाँ पर आपकी जॉब रहने वाली है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांग लिया गया है इन सिविल इंजीनियरिंग में।
और मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर भी आपको बता रखा है कि आपको ऑटोकेड और कंप्यूटर ऑपरेशन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। मिनिमम एज यहाँ पर आपकी 21 ईयर रहने वाली है और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 45 ईयर रहेगी। इन केस आपकी एज ज़्यादा है तो हाँ, यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। और नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। पे लेवल यहाँ पर आपका सिक्स है। सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक रहने वाली है। आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। बी बी टेक आपसे मांग लिया गया है इलेक्ट्रिकल या फिर उसके इक्विवेलेंट में जो भी आपकी ब्रांचें आती हैं, अगर आपने इनसे कर रखा है बी बी टेक तो यहाँ पर आप एलिजिबल रहने वाले हैं। मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और कंप्यूटर और कैड के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। मिनिमम एज यहाँ पर आपकी 21 ईयर रखी गई है, मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 45 ईयर रहने वाली है। एज रिलैक्सेशन यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको बताया है interested candidate may send scanned copy of their filled and signed application in prescribed format along with scanned copy of self attested document. उसमें आपके एजुकेशनल और वर्क एक्सपीरियंस थ्रू ईमेल। इस ईमेल आईडी का एड्रेस आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आपको जो ये प्रोफार्मा बताया है आपको नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करना है। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर पोस्ट है for prescribed application of junior engineer civil, ये आपको जो है डाउनलोड कर लेना है, पूरा आपको फिलअप करना है। और इनकी ऑफिशियल मेल पर आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं और इस वाली ईमेल पर आपको सेंड कर देना है। इसी के साथ जब आप इसके लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको सब्जेक्ट में जो है पोजीशन नेम लिख देना है जिस भी पोस्ट के लिए आप यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। अगर हम बात करें आपके एज रिलैक्सेशन के बारे में तो एज रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिल जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर आपको बता रखा है कि आप जो भी एप्लीकेशन भरेंगे उसे उसमें जो है आपको बोल्ड लेटर्स का यूज करना है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, और यहाँ से जो है आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ से आप प्रोफार्मा डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ पर आप ज़रूर अप्लाई करिए। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका इंटरव्यू के आधार पर रहने वाला है। कोई भी यहाँ पर आपका एग्ज़ाम नहीं होगा और ना ही यहाँ पर आपकी कोई एग्जामिनेशन फीस लगने वाली है। इन केस अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हो जाते हैं तो शायद यहाँ पर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाए। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें।